दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो अभी की ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़। इकतीसवीं बिहार न्यायिक सेवा प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा एवं पैंसठवीं संयुक्त मुख्य लिखित प्रतियोगिता परीक्षा को स्थगित करने के संबंध में दिनांक सात सात दस दो हज़ार बीस को आयोजित होने वाली इकतीसवीं बिहार न्यायिक सेवा प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा विज्ञापन संख्या चार अब्लिक दो हज़ार बीस तथा दिनांक तेरह दस दो हज़ार बीस, चौदह दस दो हज़ार बीस एवं बीस दस दो हज़ार बीस को आयोजित होने वाली पैंसठवीं संयुक्त मुख्य लिखित प्रतियोगिता परीक्षा अपरिहार्य कारणों से स्थगित की जाती है। उपयुक्त दोनों परीक्षा की संभावित तिथि अब कब होगी? तो पैंसठवीं संयुक्त मुख्य लिखित प्रतियोगिता पच्चीस से ग्यारह दो हज़ार बीस, छब्बीस से ग्यारह दो हज़ार बीस एवं अट्ठाईस से ग्यारह दो हज़ार बीस को होगी। इकतीसवीं बिहार न्यायिक सेवा प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा छः बारह को होगी और छः बारह को ई एस I pre भी एग्जाम है। तो सबसे बड़ा सवाल, क्योंकि इकतीसवीं जुडिशरी में ज़्यादा समय नहीं था और इतने लेट एडमिट कार्ड देना कहीं से भी तार्किक नहीं था, इसलिए आयोग ने है जो कि ये, क्योंकि सेंटर भी तय हो गई थी, आपको अखबारों में भी दिया था और दो दिनों के अंदर एडमिट कार्ड भी, लेकिन अभी क्योंकि दिन काफ़ी कम है, मान कर चला जाए तो आपको आठ से नौ दिन, और काफ़ी लोग हैं जो कि बहुत दूर रहते हैं, कोई केरला, कोई चेन्नई, बहुत सारे कारणों से। तो निश्चित रूप से जुडिशरी की है जो कि ये परीक्षा रद्द होनी थी। एडमिट कार्ड आने के बाद भी है जो कि काफ़ी परेशानियाँ होती, तो ये बीपीएससी के द्वारा है जो कि अच्छी पहल कि इतने लेट एडमिट कार्ड देने से अच्छा है कि डेट को आगे बढ़ा जाए, जो एक बहुत ही स्वागत योग्य कदम है। बहुत सारे परीक्षार्थी फ़ोन भी कर रहे थे कि इतने लेट एडमिट कार्ड आने के बाद है जो कि क्या फ़ायदा है, किस तरह है जो कि बाहरी बाहर से लोग आएंगे, ना ट्रेन की सुविधा ना रिजर्वेशन मिलेगा, तो उनके लिए बड़ी खुशखबरी कि उनको कम से कम है जो कि लगभग है जो कि आपको दो महीने का है जो कि समय मिल गया है। और पैंसठवीं बीपीएससी की जताई जा रही थी, क्योंकि कल खबर आई थी कि आपको तीन चार दिन में एडमिट कार्ड है जो कि जारी होगा, लेकिन अभी तक रूटीन जो जारी नहीं किया गया, तो कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत संशय में लोग परीक्षार्थी कर रहे थे कि आखिर है जो कि इतने कम समय में है जो कि रूटीन होगी एडमिट कार्ड, और जो दूर दराज के लोग हैं वो है जो कि उनकी परेशानियाँ बढ़ सकती। तो ये परीक्षा अब कब होगी? पच्चीस ग्यारह को, मतलब पच्चीस नवंबर को, छब्बीस नवंबर को और अट्ठाईस नवंबर को। तो आपको पैंसठवीं BPSC Mains के लिए जो कि आपको लगभग जो कि दो महीने का समय मिला है, इसमें भी आपको एक महीने का या डेढ़ दो महीने लगभग मान सकते हैं इसमें कि लगभग मिला है। तो आप लोग पैंसठवीं BPSC Mains का मैंने गैस क्वेश्चन किया, उसको ज़रूर देखें। और भी सब्जेक्ट है क्योंकि टाइम बढ़ गया है, और पैंसठवीं BPSC Mains का जो प्रेशर बहुत सारे, क्योंकि बिहार दरोगा कैंडिडेट थे, आपको बीएसएससी इंटर लेवल मेंस के कैंडिडेट थे, वो बहुत कन्फ्यूजन में थे कि क्या करूं, क्योंकि तीन चार परीक्षाएं लड़ रही हैं। तो उनके लिए अच्छी खबर है कि पैंसठवीं BPSC Mains है जो कि आपको डेट बढ़ गई है। अब बीएसएससी इंटर लेवल डेट भी आपको उनतीस ग्यारह को हो गई है।
अब बात है कि क्या बिहार दरोगा और जो होम गार्ड्स के हैं या चार अक्टूबर को जिनकी एडमिट कार्ड जारी हो गई उनकी परीक्षा होने की पूरी संभावना है। इसमें आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं। अब बहुत सारे लोग डरेंगे कि क्या ये दरोगा का परीक्षा भी रद्द हो सकता है क्या, तो नहीं, क्योंकि इनका एडमिट कार्ड है जो कि इस परीक्षा का जारी कर दिया गया है और है जो कि आप तैयारी करते रहें। और जिस तरह से आप, क्योंकि इसमें अच्छा है कि आपको दरोगा मेंस में करंट अफेयर्स नहीं पढ़ना है और एक दो चार ऐसे भी नॉर्मल पूछेंगे तो सभी के लिए बेअसर ही रहेगा, कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं करेगा। तो आप लोग सेट प्रैक्टिस करते हैं। और जहाँ तक बात है इकतीसवीं Judiciary के लिए जिस तरह से काफ़ी घबराए हुए थे परीक्षार्थी, तो उनके लिए एक सुनहरा मौका है कि अब उसमें डरने की ज़रूरत आप है जो कि फिर से जो कि आप अपने जज वाले जो पढ़ाई है उसको पढ़ें और जीएस पर भी ध्यान दें। और पैंसठवीं के लिए जो कि आपको ये ये अच्छा रहा कि आपको, क्योंकि तीन पेपर्स थे और इंटरव्यू भी जो है आपको चौंसठवीं का वो भी है जो कि आपको दिसंबर में एक दिसंबर को हो गई है। तो कहीं ना कहीं है जो कि सारी परीक्षाएँ हैं जो कि अब दिसंबर में होगी। और होम गार्ड्स और जो है आपको ये सॉरी जो फॉरेस्ट गार्ड हो गया या जो अन्य सभी परीक्षाएँ हैं ये जो है आपको दिसंबर या जनवरी में होगी। तो क्योंकि इलेक्शन के समय है और आप जान रहे हैं कि जिस आचार संहिता लगी, हालांकि पहले से ही ट्रेनिंग की प्रक्रिया चले, तो सारा जो, क्योंकि इस बार संख्या बल काफ़ी चाहिए, चाहे वो नियोजित हो या कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर हो या सरकारी हो, सारे जो पूरा सिस्टम है जो कि अब इलेक्शन में लगेगा तो और लग भी गया है और पूरी तेज़ी से लगेगा। तो कहीं ना कहीं जो कि परीक्षा लेने की प्रक्रिया भी गड़बड़ होगी। और क्योंकि जो ज़्यादातर जो शिक्षक होते हैं वो इलेक्शन कार्य में रहते हैं, उनको ट्रेनिंग दी, आप कह सकते हैं इलेक्शन अट्ठाईस अक्टूबर को, तो अभी क्या ज़रूरत था कि परीक्षा को बढ़ाया जाए, तो इसका नहीं, क्योंकि उसमें ट्रेनिंग दी जाती है, कई फेज की ट्रेनिंग होती है, सारा चीज़ को बताया जाता है और उस पर है जो कि प्रक्रिया जो कि लंबी प्रक्रिया, और इलेक्शन में अलग से भी जो इलेक्शन से जुड़े नहीं उनको भी है जो कि कार्य में लगे, क्योंकि इस बार कोविड नाइन्टीन के कारण बूथों की संख्या में भी काफ़ी बढ़ोतरी हुई है, तो इसके लिए जो कि स्टाफ है जो कि काफ़ी आवश्यकता है। तो ये बड़ी खबर है और उनके लिए खासकर अच्छी खबर पैंसठवीं के लिए जो एकदम नए जो चेंज किए थे सब्जेक्ट या बिल्कुल नए हैं, उनको समझ में नहीं आ रहा था कि परीक्षा होगी तो मैं कितना लिख पाऊँगा, तो अभी आपके पास मौका है। जिनके रिटर्न कमज़ोर हैं खासकर वो लिखने की प्रैक्टिस करें और जिनकी काफ़ी अच्छी है वो भी है जो कि रिवाइज करें और कोशिश करें कि आप जो पैराग्राफ वाइज लिखते हैं या कुछ एक्स्ट्रा करें, मतलब बहुत आपकी एक तो शुरुआत की जो लैंग्वेज है क्वेश्चन लिखने की वो अच्छी रहनी चाहिए और वो उसी से जो कि परीक्षक पकड़ लेता है कि आपकी ये जो कि लैंग्वेज क्या है, आप कितने तैयार हैं, आपके लैंग्वेज से ही वो धर लेता है। और उसके बाद ये जो कि वो मान मन में बिठा लेता है कि अगर ये एवरेज मार्क्स का क्वेश्चन है और एवरेज आपकी लिखावट है तो आपको जो कि एवरेज मार्क्स ही दिया जाता है। और विशेष तभी दिया जाता है जब लगता है कि नहीं कुछ हटकर है, कुछ इसका स्टैंडर्ड है जो कि लैंग्वेज है, तो आप है जो कि उसके लिए जो कि संपादकीय पढ़ें। अगर आपकी लैंग्वेज अच्छी नहीं है, चाहे हिंदी हो या इंग्लिश हो, तो वहाँ पर आपको भाषा जो कि काफ़ी अच्छी रहती है, क्योंकि भाषा का बहुत बड़ा रोल रहता है रिटन एग्जाम में।
और इकतीसवीं का फ्री भी आपको बढ़ गया है। तो अब जो परीक्षाएँ जो होनी है सिर्फ बिहार दरोगा मेंस होगी, ये स्वाभिमान बटालियन सिपाही की होगी, होम गार्ड्स की होगी और जो चालक सिपाही है उसकी परीक्षा है जो कि होगी, क्योंकि ये तीनों का है जो कि एडमिट कार्ड की तिथि है जो कि जारी कर दिया गया है। होम गार्ड की, हाँ होम गार्ड की भी जारी कर दिया गया है। तो इसी अपडेट के साथ है जो कि धन्यवाद। और एक चीज़ मैं इसमें बताना चाहता हूँ कि छियासठवीं के लिए आप विषय कौन सा सेलेक्ट कर सकते हैं वो आप वीडियो, पिछला वीडियो देख सकते हैं। और मैं जस्ट थोड़ी देर बाद या कल है जो कि आपको डीएसपी काराधीक्षक और समादेष्टा का है जो कि कार्य, प्रमोशन, वेतन क्या है, उनकी उनकी जो कि कहाँ पर पोस्टिंग होती है, तो ये सब बताऊंगा आपको। और छियासठवीं का फॉर्म भरने का भी पूरा तरीका, क्योंकि आज से है जो कि रजिस्ट्रेशन चालू हो गया है और कल है जो कि आपके फ़ोटो सिग्नेचर या फॉर्म भराएंगे। तो इसी के साथ धन्यवाद।